फ्रेंड्स जर्मनी में एक आदमी ने Google Maps को चकमा दे दिया from his intelligence and sharp mind. एक आदमी जिसका नाम है साइमन वेकर, उसने निन्यानवे फोन्स ऑन करके एक ट्रॉली में रख दिए और उस ट्रॉली को वो आदमी जर्मनी की स्ट्रीट्स पर लेकर जाने लगा और कुछ देर उसको घुमाते हुए एक जगह पर जाकर रुक गया। फिर साइमन ने अपना फोन निकाला और Google Maps को चेक किया। इससे पहले साइमन ने इंश्योर किया था कि जहां वो जा रहा है वो स्ट्रीट एकदम खाली होगी, उस स्ट्रीट पर कोई भी ट्रैफिक नहीं होगा। तो एक जगह रुककर साइमन ने अपना फोन निकालकर जब Google Maps चेक किया तो Google Maps वहां पर क्राउडेड और स्लो मूविंग ट्रैफिक को शो कर रहा था। फ्रेंड्स, आप लोगों को ये फील हो रहा होगा कि ये कैसा एक्सपेरिमेंट है। एक्चुअली जब साइमन उस स्ट्रीट पर गया तो उसने अपने फोन में नोटिस किया कि वो स्ट्रीट हैवी ट्रैफिक शो कर रही थी, बावजूद कि वहां पर कोई भी ट्रैफिक नहीं था। इस एक्सपेरिमेंट से ये प्रूफ होता है कि Google Maps लोगों और कार्स की वजह से क्राउडेड नहीं दिखाता, बल्कि नंबर ऑफ फोन्स की अवेलेबिलिटी की वजह से उस एरिया को क्राउडेड या फिर हैवी ट्रैफिक में शो करता है। एक पर्टिकुलर एरिया में जितने ज्यादा फोन होंगे वहां पर Google Maps उतना ही ज्यादा ट्रैफिक दिखाएगा।